इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह डाइबिटीज के लोगों में ब्लड शुगर के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है। एप्रिगलेम एम दो टेबलेट पियार को खाने के साथ लेना चाहिए। अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर लें। आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार कि यह आपके खून में शुगर के स्तर के अनुसार कैसे काम कर रही है। अगर आप अच्छा महसूस कर रहे हैं या आपके बलड शुगर का स्तर नियंत्रित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें। अगर आप इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना लेना बंद करते हैं तो आपके बलड शुगर का स्तर बढ़ सकता है और आपको किड्नी का नु नियंत्रित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है एप्रिगलिम M2 टेबलेट पी आर का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लुकोस तर में गिरावट यानी की हाइपोग्लाइसेमिया है सुनिश्चित करें कि आप लो ब्लड ग्लुकोस लेवल के लक्षणों जै से कि शुगर वाले खादे पदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इस से बचना चाहिए इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है इस दवा को लेने से पहले अगर आपको कभी हिरदे रोग था तो अपने डॉक्टर को बताएं ये उप्यूक नहीं हो सकता है गरभवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर् चाहिए आपके बलड शुगर लेवल की नियमित रूप से जांच होनी चाहिए और आपके डॉक्टर आपके बलड सेल काउंट और लिव फंक्शन की निगरानी के लिए बलड टेस्ट की सलाह भी दे सकते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और अल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद